नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। दिल्ली विधानसभा का चुनाव 8 फरवरी को होने वाला है। इसको लेकर लगातार जो है वह प्रचार का दौर भी शुरू हो चुका है। लेकिन एक बड़ी खबर दिल्ली विधानसभा चुनाव से, क्योंकि वहां पर इस बार जो चुनाव होने वाला है वो काफी मजेदार होने वाला है, क्योंकि इस बार कांग्रेस और RJD मिलकर चुनाव लड़ने वाली है और RJD चार सीटों पर चुनाव लड़ेगी। इस बात का फैसला पहले ही हो गया था और अब RJD ने अपने चार उम्मीदवारों के नाम की भी घोषणा कर दी है। हम आपको वो चारों के नाम बताते हैं। आप देखिए कि इस लिस्ट में जो पहला नाम है वो है प्रमोद त्यागी, जिन्हें बुराड़ी विधानसभा सीट से पार्टी ने प्रत्याशी बनाया है। वहीं डॉक्टर मोहम्मद रियाजुद्दीन खान को किराड़ी विधानसभा सीट, शांति कुमार को उत्तम नगर और निर्मल कुमार, कुमार सिंह को पालम विधानसभा सीट से जो है वो उन्हें टिकट मिला है। तो इस बार RJD के चार प्रत्याशी मैदान में हैं, जबकि छियासठ सीटों पर कांग्रेस के प्रत्याशी होंगे। कांग्रेस और RJD ने इस पर फैसला लिया है कि इस बार वो दोनों साथ साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे और कांग्रेस ने भी अपने चौवन प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी है। वहीं लालू प्रसाद यादव की पार्टी यानी राष्ट्रीय जनता दल, उसके भी चार प्रत्याशियों के नाम का ऐलान हो चुका है। इस बार का विधानसभा चुनाव बेहद खास इसलिए माना जाता है कि वहां एनडीए भी एकजुट दिख रही है, क्योंकि बीजेपी, जेडीयू और लोक जनशक्ति पार्टी ये तीनों मिलकर चुनाव लड़ेंगे, इस बात की भी खबर है। आपको बता दें कि पिछले दिनों जब तेजस्वी यादव अपने पिता लालू प्रसाद यादव से मिलने पहुंचे थे तो लालू प्रसाद यादव ने उन्हें यह कह दिया था कि अब तेजस्वी यादव दिल्ली जाएं, दिल्ली विधानसभा चुनाव पर नजर बनाएं। तो तेजस्वी यादव लगातार बीते दिनों दिल्ली में थे और दिल्ली विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारी में लगे थे, जिसके बाद कुछ दिन पहले अब ये खबर आई कि कांग्रेस और राजद जो है एक साथ चुनाव लड़ने वाली है और उसके बाद अब राजद ने चार प्रत्याशियों के नाम की घोषणा भी कर दी है। तो आने वाले वक्त में विधानसभा का चुनाव जब काफी नजदीक आ चुका है तो रिजल्ट कितना प्रभावित कर पाते हैं ये राजद के प्रत्याशी, क्योंकि दिल्ली में बिहारियों की भी संख्या काफी हद तक है और ये कई क्षेत्रों में कई ऐसी विधानसभा सीट हैं जहां पर प्रत्याशियों के भाग्य क्या फैसला करते हैं। तो ऐसे में Bihar की पार्टी राजद कितना कमाल दिखा पाती है, तमाम चीजों से हम आपको अपडेट रखेंगे। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।